बिसमिल्याइब रहाई रही मसलामुलेकुम्वेश वेलकम बैक टो मैं चानल अलुमीद है आप सब खेरियत से छीक आप पुछन फाइन होंगे हम भी अल्ला के करम सहरो आफियत से हैं आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे इंतहाई मज़िदार जितना देखने में तो आए आज यह वीडियो हम स्टाट करते हूं और आपके इंटरस्टिंग टीस बता दू यह सैलेड आपकी सहत के लिए बहुत अच्छा है यह आपको मोटा शोटा बिल्कुर नहीं करने वाला है लेकिन यह आपकी जाइच में अगर आप इसे ले रहे हैं अगर आप इसे तुमाम सबजियां कर लिए हैं यह नो डैट के लाइफ इतनी फास्टर लिए किसी के अभास इतना चाइड नहीं है कि बेट के मैंने तो मैट्र पोटेटोस की कटिंग देखे तो चलिए सीधा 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 अपना वीडियो स्टाइटे हैं मैंने लिए बन को भी बीट रूड चिकंदर और चमाचर इन सब को ना मैंने कोशिश किया कि मैं मिक्रोनी के ही स्टाइल में कट करूँ अच्छा लगता है और साथ में यह मैंने अन्यन दिया है इसको मैंने अलग किसलिए कट किया है वो भी मैं आपको बताती हूँ यहां मैंने यह ले लिया है गोश्त और इसको जो है तो मैंने ना बॉइल कर दिया है नमक और हल्दी और दड़ा मिर्च के साथ चीक है सादा बॉइल करना उच्छा नहीं लगता तो अभी इसको हम बना लेंगे इसका रिश्या इस तरह से बहत असानी से बन जाएगा एक मिनिट के अंदर इंदर मैंने बहुत अच्छे से इसको बॉइल किया था सैलेड महीं होता है कि अच्छा नहीं लगेगा अगर जरा बराबर भी आपको कच्छा टेस्ट आएगा ना यह तो डन है एक मिनिट भी नहीं लगा यह हो गया रेडी अब यहां आपको एक और चीज बता दूंगर आपके पास गोश्ट नहीं अवैलिबल तो आप इसकी जगह चिकन वाइल करके भी जूज कर सकते हैं आप पोटेटो भी वाइल करके यूज कर सकते हैं इसके अगर तो आप यहां ओगा यहां अपके भी ध्याल है नुज करना है और आप लोगी दाल भी यूज कर सकते हैं और इसमें वाइल कर सकते हैं तो एक सटेप अब मैं आपको बता देती हूं प्यास में यहां मैं आपको बहुत मज़िदार सी टिप दे रही हूं जब भी जुख करना तो इसको आपने अचाए अपने डालना है अपने जब भी जुख करना है आपने पहले डाल देना है नमक ग्युख के डाल कि यहां हमें भी हमें तो बहुत करना है रही है जब मेरे चम्मेच के साढ़ है अक procent द्सक्राइम करते ञाद दें यह क्याद आपको बहुत अच्छा लगेगा अगर अच्छा लगाना तो कमिंट करके ज़रूर बताना आप मुझे अब हम करते हैं मिक्सिंग एक जार लेंगे इसमें जाएगा सबसे पहले बीफ इसमें बीटरूट डालें साथ में सब हेल्दी हैं बंसे भीटों सब्सक्राइब करें, मैं नहीं है इसके अच्छेड पकाष जल्प टार लेख मेंगें मैं डॉक्टर कॉझन कापन यह घ्ल्फ क्या अच्छा नहीं होता प्यास सबस्क्राव कर लिए इसको यह उस अगया नहीं हमेशही जाती है किषे है कफी है न काफी है अब हमारा फाइनल स्टेप में अब हमसमें डालेंगे यह मीच्रोणी और धियान रखेगा मिचरोणी को आपने फूली बॉयल करना है 100% च्होड़ना है इस अब उसमें जाए बटालेंगे मिझे इस लेखानी को एक अब ताइम आता है इसमें प्रक्रोणी अब नमक नमक शाट मसाला ते और यह एक जमच बढ़ता है और नमक जाना है जाना हैया जाना है लेमन जूश लेमन जूस बहुत ज्यादा अच्छा लगता है इसमें तकरीव एक चमच के करीब आप इसमें डालेंगे यह है कि आपके गरमें जो भी सबजियां और बीफ मुझूद है गरमें डाल वगेरा अप उनके साथ की सैलेडी कर सकते हैं तो मेरे पास अब जो चीजें मुझूद थी गरमें अनी के साथ बनाया है और जूस नहीं था अज लेमन जूस नहीं था गरमें फ्रेश लेमन नहीं था गरमें यूस नहीं किया है लेकिन आप लाजमी करना है क्योंकि इसका फ्रेवर बहुत अच्छा लगता है इसमें ठीक ह और देखिए देखने में इतना मज़िदार लगता है आप इतने महमानों को भी से सर्फ कर सकते हैं यह बहुत जड़ पर 5-7 मिनिट में बन जाने वाली रेसिपी है जब बंदा वीडियो शूट कर रहा होता है थोड़ा बहुत टाइम इसमें लग जाता है लेकिन अगर आप अगर आप बना रहे ना तो यह फोरन बन जाएगा ठीक है 5-7 मिनिट लगेंगा आप महमानों को भी सर्फ कीजिए बहुत मज़े की रेसिपी है मुझे यकीन इंशाला आपको बहुत पसंद आएगी मेरी बहुत फैवरेच है पास्टा पिक्रोनी नहीं चीज़ें ट्राइ सब्सक्राइब कर दीजिए तो हम याद रिखेगा अतना अतना प्यारे का रिखेगा चैनल हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में टिल देन टेक के बाबाएं जाला हाफीज